रेडियो सिटी पर अखिल के साथ हैं आप और सिटी की बात में आज मेरे साथ दो नई पर्सनालिटीज हैं। मेरे साथ हैं Gyan coaching centre for agriculture medical and engineering से डायरेक्टर साहब मिस्टर राकेश तिवारी जी और मिस्टर जितेंद्र तिवारी जी। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आप दोनों का।
धन्यवाद।
सर, मैं ये जानना चाह रहा था, आ, अगर मैं पहली बात करूं तो यूपी में बायो व मैथ्स को पढ़ाने को लेकर और बच्चों की जो नीट और जेईई मेंस और एडवांस की जो तैयारी है, तो बच्चे क्या करते हैं, अक्सर तैयारी के लिए कोटा जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपने यहाँ पर उनके लिए कुछ ऐसा व्यवस्था, कोई विकल्प तैयार किया है?
बिल्कुल, हमारे पास जो है बायो, मैथ और agriculture तीनों की फैकल्टी हैं। तो जो बायो के स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास कई रास्ते खुले होते हैं कि वो बायो में भी जा सकते हैं और agriculture की जो लाइन है उसमें भी जा सकते हैं। अब ये ध्यान रखना होता है कि उनका स्टैंडर्ड क्या है, उनका एम क्या है। तो हम लोग इस हिसाब से पढ़ाते हैं। अगर वो नीट के स्टूडेंट्स हैं तो उनका लेवल हाई लेके चलते हैं। अगर वो बायो का ही स्टूडेंट agriculture में चाहता है तो उसके लिए एक अलग बैच, अलग उनका एंट्रेंस होता है, थोड़ा सा लेवल डाउन होता है, ठीक, उसको हम मैनेज कर लेते हैं। जो मैथ ग्रुप के लड़के हैं वो भी बीटेक आईआईटी की तैयारी करते हैं, उनको उस स्टैंडर्ड से पढ़ाया जाता है। लेकिन अगर उनका लेवल नीचे होता है थोड़ा सा तो उनको हम कन्वर्ट कर लेते हैं agriculture ग्रुप में, तो इसके साथ उनका एम पूरा हो जाता है। अब बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं जो मिसगाइड हो जाते हैं, उनका स्टैंडर्ड उस लायक नहीं है कि वो आईआईटी क्लिक कर सकें, या बायो के स्टूडेंट इतना स्टैंडर्ड नहीं है, इतने वो लेबोरियस नहीं है कि वो जा सकें, तो थोड़ा सा अगर वो डाउन हो जाता है उनका स्टैंडर्ड तो वो agriculture में प्रवेश कर जाते हैं।
एक्चुअली उनकी ये चॉइस बेस पे होता है। जैसे बच्चा फर्स्ट ईयर ही, बहुत गार्जियन ऐसे हैं या बच्चे हैं जो अपना ईयर नहीं बर्बाद करना चाहते। तो मान लीजिए फर्स्ट ईयर में अब ये बड़े एंट्रेंस हैं, नहीं निकाल पा रहे हैं, तो उनका ये होता है कि अब हम क्या करें, कहाँ जाएं। तो जैसे बायो का बच्चा है तो हमारे यहाँ वेटनरी साइंस भी है या पशु चिकित्सा, तो उसके लिए मूव कर लेते हैं बच्चे। तो अब ये डिपेंड करता है उनकी मेंटालिटी पे, वो क्या सोच रहे हैं, किधर जाना चाहते हैं।
बहुत बढ़िया। अच्छा सर, मैं आपकी कोचिंग में ऑनलाइन और ऑफलाइन हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में पढ़ाई होती है, तो
बिल्कुल।
जी जी।
ऐसा आपने क्यों सोचा?
क्योंकि ये जो agriculture के स्टूडेंट्स हैं, इंटर agriculture में ये विडंबना समझ लीजिए, या मैं तो ये रिक्वेस्ट भी करूंगा गवर्नमेंट से कि इस पे भी ध्यान देना चाहिए कि जो agriculture के स्टूडेंट्स हैं इंटरमीडिएट में इंग्लिश सब्जेक्ट है ही नहीं, और जब ये ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हैं किसी यूनिवर्सिटी लेवल पे तो वहाँ पे टोटल डिटो इंग्लिश उनको पढ़ाया जाता है। तो ये नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स जो होते हैं जो एंट्रेंस में आते हैं वो वीक काफ़ी हो जाते हैं इंटरमीडिएट के दौरान। तो इनको हम इंटरमीडिएट में इस तरीके से पढ़ाते हैं कि हिंदी इंग्लिश दोनों अच्छा हो जाए तो ये देश के भविष्य बनेंगे आगे चल के। तो इनका भविष्य अच्छा करने के लिए और फिर स्टैंडर्ड बढ़ाने के लिए ही इस तरीके से तैयारी की जाती है।
इनको रिसर्च सेक्टर में भी जाना है, हर जगह इंग्लिश की नीड है। एट्थ के बाद से ही इंग्लिश इनकी छूट जाती है, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ में इंग्लिश है नहीं, तो उस चीज़ की भरपाई करने के लिए। और दूसरी चीज़, जो बायो और मैथ के बच्चे डाइवर्ट हो रहे हैं agriculture के लिए, चूँकि इसमें वैकेंसीज ज़्यादा हैं, कृषि प्रधान देश है अपना, सबसे ज़्यादा वैकेंसी agriculture सेक्टर में है, तो जो बच्चे इधर मूव हो रहे हैं उनको agriculture की टर्मिनोलॉजी नहीं मालूम है, वो बायो और मैथ के हैं, तो उनके लिए ये इंग्लिश ज़रूरी है, क्योंकि वो सीबीएसई बोर्ड से भी हैं और इधर से भी हैं, और agriculture में बहुत स्कोप होने के नाते इधर डाइवर्ट हो रहे हैं। कहीं भी किसी भी कोचिंग संस्थान या कहीं पे ये इंग्लिश नहीं पा रहे हैं।
इस
सीबीएसई बोर्ड का जो बच्चा डाइवर्ट हो रहा है उसके लिए हिंदी जाना, भाई किसानों के संपर्क में रहना है, ट्रेनिंग लेनी है, उनको फील्ड पे जाना है, और खेत है, जुताई है, अब इन सब की टर्मिनोलॉजी उनको वहाँ पे प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वो शुरू से इंग्लिश मीडियम से रहे हैं, तो हिंदी इंग्लिश दोनों जब साथ में रहता है तो ये दोनों को हेल्प करता है।
हम्म। जी। हम्म। क्या बात है। अच्छा सर, थोड़ी देर पहले आपने बातचीत में बताया कि आप आवासीय सुविधा भी उपलब्ध कराते हैं, तो सर इसकी क्या विशेषता है, क्या स्पेशल है इसमें?
जी। जैसे कुछ बच्चे हैं जो हमारे शुरू में टच में आए तो वो चौदह चौदह घंटे जो है मीडिया में ही जुड़े हुए हैं, रील दे रहे हैं, फ़ोन देख रहे हैं, इसमें जो है अपना समय बर्बाद कर रहे हैं, इसके कारण उनका रिजल्ट डैमेज हो रहा।
फ़ोन में।
तो जो हम आवासीय सुविधा देते हैं उसमें हम मॉर्निंग में उनका उठने से लेके रात तक सोने तक का पूरा शेड्यूल रखते हैं।
जी। हम्म। ओके।
उठेंगे, हम ही लोग उठाएंगे, हमारा स्टाफ है पूरा, तो फिर उसके बाद नाश्ता चाय, फिर उसके बाद उनका क्लासरूम प्रोग्राम, फिर उसके बाद आराम भी है, फिर शाम का भी है, लाइव क्लासेस भी हैं, और एक कहते हैं ना कि टाइम ऑफ स्टडी पीरियड, जो रिवीजन के लिए जितना दिन में पढ़ाया गया उसको रिवाइज़ करना है, इसके लिए एक अलग से चार घंटा हम शाम को देते हैं।
हम्म। जी।
और ये लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे तक का प्रोग्राम पूरा रहता है मॉर्निंग से साढ़े सात बजे से लेके, तो इसी में बच्चों को एंटरटेन भी करते हैं थोड़ा सा, तो
हम्म।
पूरी गार्जियनशिप उसमें रहती है,
सब चलता है।
हम्म।
क्योंकि देखिए अब युग ऐसा आ गया है कि आप बच्चों को मना नहीं कर पाएंगे कि आप मोबाइल ना चलाइए।
जी।
अब उनको हमें ऐसा समझाना है कि मोबाइल में क्या चलाइए।
सर, पिछले कुछ सालों में आपकी कुछ उपलब्धियां जो आप हमारे देखने वालों को बताना चाहें?
जैसे ये रहा है कि अभी यूपी गवर्नमेंट से जो है मुख्यमंत्री द्वारा हम लोग को बेस्ट कोचिंग का अवार्ड मिला, ठीक है। और अभी एक फेट लगी थी, उसमें वाइस चांसलर थे चंद्रशेखर आज़ाद के विश्वविद्यालय कानपुर के, सिंह साहब थे, उन्होंने हम लोग को अप्रिसिएट किया, काउंटर पे आए, काफ़ी अच्छा किया।
ओके।
सबसे बड़ी उपलब्धि तो हमारे बच्चों के साथ ये है कि हमारे जो विगत वर्षों के बच्चे रहे हुए हैं वो सब अच्छे स्कूलों में कोई टीचर है, कोई प्रशासनिक पद पे है, सब अच्छी अच्छी जगह पे डाइवर्ट हैं।
बहुत बढ़िया।
तो हर साल का ये एक अच्छा अचीवमेंट रहता है, बच्चे अच्छी जगह निकल जाते हैं।
जो भी कॉलेज है, अगर किसी कॉलेज में देखेंगे तो ज्ञान कोचिंग का वहाँ पे स्टाफ ज़रूर आपको मिलेगा। अगर इंटर कॉलेज देखेंगे तो पूरे स्कूल में अगर दस टीचर हैं तो दो ज्ञान कोचिंग के हैं। आप बैंक सेक्टर में जाएंगे, अगर सौ बैंक के एम्प्लाई हैं तो उसमें से पंद्रह बीस जो है वो ज्ञान कोचिंग सेंटर के निश्चित आपको मिलेंगे।
यूनिवर्सिटियों में प्रोफेसर्स तक अपने यहाँ के हैं, वो नींव मजबूत कर देते हैं। जो अभी आपने इंग्लिश, हिंदी और ये सारी बातें बताई, तो वो मैं कक्षा नौ से ही लेके जो है पूरी नींव बना के चलता हूँ।
जी। हम्म।
तो हमारे बच्चे अच्छे अच्छे कंपटीशंस में फ़ाइट करते हैं, निकालते हैं और अपने को प्रूफ करते हैं।
बहुत बढ़िया सर। अच्छा सर, कृषि क्षेत्र में विभिन्न तैयारियां होती हैं जो बच्चे अलग अलग फीस देकर आते हैं, आप इसे फिर किस प्रकार से व्यवस्थित करते हैं कि कैसे मैनेज करते
अब जैसे कृषि क्षेत्र में अभी चर्चा हुई थी, जैसे वैकेंसीज के लिए है, डीएचओ की आती है, डिस्ट्रिक्ट हॉर्टिकल्चर ऑफिसर्स की पोस्ट है, और आपके गन्ना सुपरवाइज़र की पोस्ट है, ट्रेनिंग जो है असिस्टेंट की आती है, ये जितनी हैं अलग अलग वैकेंसीज। अब बात ये होती है कि जैसे किसी कोर्स में बच्चे ने agriculture लिया है तो उसका बेसिक नॉलेज, जैसे कि अभी कहा जाए कि एक्स कोई वैकेंसी निकली, जैसे अभी टीए की वैकेंसी की बात हो रही, तो टीए में agriculture आएगा। तो अब agriculture कोई बटा नहीं है कि टीए में ये आएगा, हॉर्टिकल और डीएचओ में ये आएगा, agriculture तो पूरा agriculture है, ठीक। तो इसके लिए हमारा स्पेशलाइजेशन इसमें ये है कि हम बच्चे का पूरा बेस मजबूत कर देते हैं। चार साल की बीएससी, दो साल का इंटर, इसका पूरा कोर्स लेके हम उसको इतना मजबूत कर देते हैं कि फिर वो कोर्स कहीं से भी पूछा जाए। बहुत जगह होता है कि ये टीए का बैच चल रहा है, ये हॉर्टिकल्चर का बैच चल रहा है, वो तब आ, सफल होता है कि जब वो बच्चा अपना सिलेबस पूरा परफेक्ट पढ़ा हुआ हो और जस्ट लाइक ए रिवीजन उस बैच को वो ज्वाइन करे। जिस बच्चे का बेस ही कमज़ोर है उसे agriculture में ही काफ़ी वीकनेस है सब्जेक्ट में, जिसको मेंस कहेंगे, प्री अलग हुआ मेंस अलग हुआ, तो जो जिसका मेंस ही कमज़ोर है उसको अगर स्पेशलाइज हम जो है बैच देंगे तो वहाँ डिफीट खाएगा।
हैं? जी।
तो हमारा इसमें अलग सिस्टम ये है कि हम उसका पूरा सिलेबस ही कवर करा देते हैं, बेसिक मजबूत करा देते हैं।
और यहीं पर यहीं पर हम लोगों की आवश्यकता पड़ती है।
जी।
आवश्यकता ये कि देखिए हाई स्कूल में भी agriculture है, इंटर में भी agriculture है, ग्रेजुएशन में भी agriculture है, एमएससी मतलब प्री पोस्ट ग्रेजुएशन में भी agriculture है, पीएचडी में भी agriculture है। इसी प्रकार से डिफरेंट टाइप के कंपटीशन है, लोअर लेवल से ऊपर अपर लेवल तक। तो ये गुरु ही डिसाइड करेगा ना कि किस लेवल की पढ़ाई किसमें होनी चाहिए। ठीक है, अगर छोटा स्टूडेंट है, इंटर हाई स्कूल का स्टूडेंट है, तो उसका वो लेवल चेक करना पड़ता है कि ये तो मॉडरेशन होता है, यूपी बोर्ड में है या आयोग में है, जो पेपर सेट किए जाते हैं तो ये देखा जाता है कि किस कंपटीशन का लड़का बैठ रहा है, किस स्टैंडर्ड का लड़का बैठ रहा है, उस स्टैंडर्ड से उसको पढ़ाई करनी चाहिए। ठीक, तो वो लेवल हम लोगों को इतने सालों का एक्सपीरियंस जो है वो ये दर्शा देता है कि ये बच्चा टेंथ का है तो इसको यहाँ तक पढ़ाना है, ये लड़का इंटर तक है इसको यहाँ तक पढ़ाना है। और अगर कोई जेआरएफ आ गया, एसआरएफ स्टूडेंट्स आ गया कि नहीं साहब साहब हम पर्टिकुलर इस सब्जेक्ट से जेआरएफ की तैयारी करते हैं, तो वही क्रॉप वही टॉपिक जो एक पेज में ख़त्म होता है वो पंद्रह पेज में ख़त्म होता है। फिर उसकी महीन महीन चीज़ें निकाली जाती हैं कि ये कहाँ से कवर होगा, ये कहाँ से कवर होगा, तो ये टॉपिक के अनुसार डिपेंड करता है।
सर जैसे टॉपिक की आपने बात की, तो आप यूट्यूब पर भी एक सीरीज चलाते हैं ज्ञान पर ध्यान, तो आप उसके बारे में हमारे देखने वालों को क्या कहेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, ज्ञान पे ध्यान जो टॉपिक है इसको सिर्फ इसीलिए बनाया गया था क्योंकि अब यूट्यूब पे तो हमें ये नहीं पता चल पाता ना कि वो लड़का जो है पर्टिकुलर जो देख रहा है, जो अपना सब्सक्राइबर है वो देख रहा है, तो वो कौन लड़का है, ठीक है, उसकी एज कितनी है, तो वो इंटर का भी हो सकता है, बीएससी का भी हो, एमएससी का भी हो सकता है। तो क्वेश्चन तो सिंपल अराइज होता है और उस पर जो टिक लगता है वो हाई स्कूल इंटर के लड़कों को लगता है। लेकिन इसके बाद जब उसको जस्टिफाई करते हैं, उसको और डिटेल करते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल है कि आपने ग्राउंडनट को फोड़ा, वो कड़वी लगी, तो इंटर में सिर्फ इतना पूछा जाएगा कड़वेपन का क्या कारण है, तो आंसर आ जाएगा एफ्लाटॉक्सिन है, तो एफ्लाटॉक्सिन पर राइट निशान लगा देगा। लेकिन अब अगर यही क्वेश्चन बीएससी में पूछा जाएगा तो पूछा जाएगा एफ्लाटॉक्सिन का क्या कारण होता है, तब उसका उत्तर आएगा डिफिशियंसी ऑफ कैल्शियम। लेकिन यही क्वेश्चन अगर पीएचडी में पूछा जाएगा तो एफ्लाटॉक्सिन का क्या कारण होता है, फिर उससे उससे आएगा कि जब उसको भंडारण करते हैं या हार्वेस्टिंग करते हैं तो उसमें मॉइस्चर जो है ज़्यादा हो जाता है। कितना मॉइस्चर हो जाता है, नौ परसेंट से नाइन परसेंट से अगर मैक्सिमम सीड में मॉइस्चर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन एक है, आंसर उसके अनेक निकल के आ रहे हैं, ठीक है,
लेवल बदलते चले आ रहे हैं।
लेवल चेंज होता है।
लेवल चेंज होता है उसमें कि ये इंटर का है, ये ग्रेजुएशन का है, ये पोस्ट ग्रेजुएशन का, तो उस हिसाब से उसको पूरा क्लियर किया जाता है।
आज इसमें थोड़ा सा अब हम लोगों ने, जैसे हमारी कोचिंग का नाम ही ज्ञान कोचिंग सेंटर है, तो माँ ये हम अपनी माता जी को डेडिकेट करते हैं।
जी।
मेरी माता जी का नाम श्रीमती ज्ञाना तिवारी है, तो उन्हीं के नाम पे ही इसको हमने रखा भी था, भैया ने ही इसकी शुरुआत की थी।
जी।
तो ज्ञान वहाँ से हमने शुरू किया, क्योंकि पहला ज्ञान माँ से मिलता है तो वहाँ से हुआ और फिर ज्ञान कोचिंग हुई और फिर अब तो जो है दो हज़ार सैंतालीस तक हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी भी ज्ञान पर ध्यान कह रहे हैं
जी। जी।
<laughs> उसमें युवा और नारी और सबको जोड़ रहे हैं वो, ठीक है।
जी।
तो हम भी उसी तरह से एक अभियान टाइप का मान लीजिए ज्ञान पर ध्यान, बच्चों का लेवल ज्ञान के तहत पे ज्ञान कोचिंग के द्वारा उनका लेवल बढ़े, उनका ज्ञान बढ़े, इन सब चीज़ों को कवर कर रहे हैं।
सर जैसे आपके पास कृषि का भी बहुत बड़ा अनुभव है, तो आपकी कोचिंग में इससे रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें हैं?
जी। देखिए, agriculture सेक्टर में जो हमारे पास है वो नाइन्थ से बच्चे अवेलेबल हो जाते हैं। नाइन्थ टेंथ का बैच चलता है एक, जो इंटर स्टूडेंट्स हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ के, ये हमारे पास आ जाते हैं। और जो कंपटीशन के बच्चे हैं, मतलब नाइन्थ से लेके ये पीजी लेवल तक के हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं, मतलब बीएससी एजी वाले, एमएससी एजी एंट्रेंस के लिए। और हम जितनी ये तैयारी कराते हैं ये सारी एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से कराते हैं। और इनका मीडियम जो होता है वो हिंदी इंग्लिश दोनों लेके चलते हैं। तो इस पे हमारे पास करीब चार सेक्टर तो ये हो गए। फिर इसके बाद हमारे पास जो बायो के स्टूडेंट हैं और मैथ के स्टूडेंट हैं, इनकी बैचेज अलग चलती हैं।
मतलब नाइन टेंथ हो गया, एलेवन ट्वेल्थ हो गया, फिर उसके बाद जो गवर्नमेंट कंपटीशंस हैं upcatet, cuet, इसमें ग्रेजुएशन के लिए, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, आफ्टर दैट जो कंपटीशंस हैं वैकेंसीज के लिए, उनका सेपरेट बैच चलता है, ठीक है।
जी। ओके।
उसके लिए बच्चे जो है पूरा सिलेबस पढ़ते हैं, नॉलेज लेते हैं, अलग-अलग उसके लिए इस तरह से चलाते हैं।
बहुत बढ़िया।
ये
सर जाने से पहले हमारे देखने वालों को कुछ कहना चाहेंगे आप?
हाँ, थोड़ा सा एक ये कहना चाहेंगे कि जैसे इस माध्यम से सब जुड़ रहे हैं, जान रहे हैं, एक शुरू में छोटी सी बात हुई थी कोटा को लेके कंपटीशन, तो चूँकि हम यूपी के हैं और जो है हमारे पास agriculture सेक्टर है जो कि बड़ा कमज़ोर सेक्टर है फाइनेंशियली, फाइनेंशियली किसान है, रूरल बैकग्राउंड से हैं, इसमें बहुत बच्चे ऐसे हैं जो कोटा तक जाके नहीं तैयारी कर सकते।
जी।
तो जो बायो मैथ के बच्चे हैं इंजीनियरिंग के लिए या मेडिकल के लिए तैयारी कर रहे हैं, वो बहुत कम फीस स्ट्रक्चर में हमको टच कर सकते हैं। इनका रहना खाना भी बहुत कम फीस में है और कोचिंग फीस तो मान लीजिए कम है ही, हर तरीके से हम इनको सपोर्ट करते हैं और ये हमको इस तरह से ज्वाइन करके अपना करियर बना सकते हैं।
Thank you so much sir Radio City के साथ बात करने के लिए।
ओके सर, धन्यवाद।
Thank you sir.
Thank you so much. Audio Jungle.